Maharashtra में हलचल लगातार तेज है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से फैसला सुनाया, अब तमाम दलों में गहमा गहमी मची हुई है। हालाँकि कल तक बीजेपी लगातार कूल अवस्था में यहाँ पर दिखाई दे रही थी, लेकिन अब उसमें भी हलचल तेज हो गई है। जहाँ एक तरफ कोर कमेटी की बैठक हो रही है तो वहीं दूसरी तरफ रात नौ बजे विधायक दल की बैठक बुलाई गई है और मेहमान लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जिनसे हम चर्चा को अब आगे जारी करते हैं। और नितिन जी, मैं आपसे समझना चाहती हूँ कि फिलहाल फैसला आ गया और उसके बाद गहमा गहमी तमाम दलों में देखने को मिल रही है, लेकिन अभी जिस तरह से बीजेपी खेमे में शांति देखी जा रही थी कल तक और माना जा रहा था कि शांति के बाद कोई तूफान दिखेगा, लेकिन ये तूफान तो शायद अब बीजेपी के लिए होता दिख रहा है।
सही कह रहे हैं आप।
हम्म।
बीजेपी के लिए थोड़ा सा मैंने जैसे पहले बोला कि थोड़ा सा टेंशन में आने की ज़रूरत भी है, बट ये दोनों ही पक्षों के लिए है अभी।
जी।
मतलब मैं अगर आपको बोलूँ कि आज की रात दोनों पे ही भारी पड़ने वाली है और बीजेपी के लिए भी ये टेंशन है कि उन्होंने जो कल होटल के अंदर उनके शरद शरद पवार के सारे जो भी नेता थे वहाँ पे इकट्ठे हुए और उन्होंने देखी वो शपथ ग्रहण समारोह टाइप जो उन्होंने किया, तो उनके लिए वो टेंशन की इमेजेस थी बीजेपी के लिए।
हम्म। जी जी।
बट बाकी दूसरे पक्ष को भी डरने की दो तीन वजह अभी बहुत बड़ी हैं।
हम्म।
जो राजनीतिक कौशल बीजेपी के पास है उससे तो डरना ही चाहिए उनको।
बिल्कुल।
उसके साथ साथ उन, उनके पास डरने की दो तीन वजह और भी हैं। सबसे बड़ी वजह ईडी की है, दूसरी वजह यह है कि बीजेपी के पास फंड्स बहुत हैं जिससे कि वो कुछ भी गेम चेंज कर सकते हैं, और तीसरी जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बोली कि उनके अपने नेताओं की अंतरात्मा कब जाग जाएगी और कब वो शिफ्ट हो जाएंगे, वो शरद पवार भी इस मूवमेंट पे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ नहीं बोल सकते, इसलिए वो अपने नेताओं के साथ हर समय रहना चाह रहे हैं और उनको वो खुला नहीं छोड़ रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म, बिल्कुल।
तो ये सबके लिए ही एक टेंशन की बात है और किसी को भी।
सभी के लिए टेंशन की बात है और कहीं ना कहीं, लेकिन जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है शालिनी जी, चौदह दिन का वक्त आप लोगों की तरफ से कहा जा रहा था कि राज्यपाल की तरफ से दिया गया और कुछ समय आपकी तरफ से मांगा गया था, लेकिन उसको तो एक बड़ा झटका लग गया है। अब आगे की तैयारी किस तरह से?
देखिए, ये जो राजनीति और जो ये सीटों की बात होती है, ये 2020 क्रिकेट मैच की तरह ही है। कब पासा पलट जाए आपको अभी दिख रहा है क्या और क्या हो जाए, इसमें बहुत अंतर होता है।
हम्म।
तो इसे मान के चलिए कि कल जब देखिए बिल्कुल अभी बैठक इसीलिए की जा रही है कि कभी-कभी कुछ भी हो सकता है।
मतलब रात में जो नौ बजे विधायक दल की बैठक बुलाई गई है, तो रात में फिर कुछ करने वाले हैं आप लोग?
ये क्रिकेट मैच की तरह ही होता है।
हम्म।
आपने देखा होगा पीछे शरद पवार जी ने भी पीछे अपने मतलब इतिहास में देखिए तो उन्होंने कैसे एकदम से दल दूसरे दल को पकड़ा और कैसे बदला।
हम्म। हम्म।
ऐसी बहुत सारी चीजें इतिहास गवाह है इस बात का। तो आपको ये कल तक पता लग ही जाएगा।
हम्म।
तो मैं इतना ही कहूंगी कि यहाँ पर जो बिटरे है, मतलब जो नुकसान धोखाधड़ी है, वो सिर्फ शिवसेना की तरफ से हुई है, क्योंकि जनादेश इस वक्त सबसे अमंग अदर पार्टी सबसे ज्यादा किसी को वोट मिले हैं तो वो भारतीय जनता पार्टी को मिले।
हम्म।
अगर हम चाहते तो हम बाकी की सीट्स में भी लड़ सकते थे और मुझे पूर्ण विश्वास है कि हम अकेले लड़ते तो हम पूरी तरह जीतते।
तो आप क्यों नहीं लड़े, क्यों नहीं दम दिखाया गया?
तब शिवसेना का समर्थन था, तब उन लोगों ने ये कहा कि आप हमें इतनी सीट्स दीजिए।
तो आप ये ये सोचिए ना कि जनादेश आप और शिवसेना के पक्ष में था, आपके गठबंधन को ही जनादेश मिला था, क्यों नहीं मना पाए?
बिल्कुल वहाँ हमारी पर जनादेश ज्यादा भाजपा तो हमने तो ये माना, लेकिन पुत्र मोह में आके, पुत्र मोह में आके शिवसेना ने आ, हमारे को धोखा दिया है कि हमने नहीं दिया, क्योंकि हम लोगों ने पहले ही बात की थी, पहले ही बात की थी देवेंद्र फडणवीस हर हर डिबेट में, हर जगह पे, हर चैनल पे प्रधानमंत्री जी ने, अमित शाह जी ने यही बात रखी।
चलिए वो तो पुत्र के मुँह में थे, आप किस मुँह में थे?
UddhavThackeray जी सामने होते थे, यही कहते थे कि जब हमारे हम जीतेंगे तो हमारा सीएम जो उम्मीदवार है, जो सीएम का फेस है, कैंडिडेट है, वो देवेंद्र फडणवीस ही है। ये हर चैनल पे रिकॉर्डेड है। आप बताइए, तब UddhavThackeray तब बोल नहीं सकते थे प्रधानमंत्री जी को या अमित शाह जी को रोक नहीं सकते थे, टोक नहीं सकते थे कि नहीं, इन्होंने मौके का फायदा अब उठाया है।
हम्म वो तो आप लोगों ने भी उठाया। अस्मिता जी मैं आऊँगी आपके पास, शालिनी जी।
मौके का फायदा चलिए सब उठाते हैं, लेकिन यहाँ उन्होंने टोटल अपनी आइडियोलॉजी ही चेंज कर ली।
हाँ हम्म
कहाँ बाला साहब Congress के साथ हाथ मिलाने की बजाय कहते थे कि हम अंग्रेजों से हाथ मिलाना ज्यादा बेहतर समझते हैं, और कहाँ आज ये Congress भी, एनसीपी सबके साथ मिल गए हैं, खिचड़ी पका दी है।
आप लोगों ने नहीं की? हम्म वो तो आप लोगों ने भी चेंज कर ली। वो अलग बात है कि अब वो साथ नहीं रहा, लेकिन आप लोगों ने भी चेंज की।
लेकिन हम तो एनसीपी के साथ, हम भी कल बहुमत साबित कर देंगे।
एनसीपी जिसके बारे में आप लोग ही दलीलें देते थे, जिन पर आरोप आप लगाते थे, विचारधारा अलग, उन्हीं के साथ आप मिलकर सरकार बना रहे हैं।
यही यही मैं कह रही हूँ ना कि आप यही तो आपको बात कह रही हूँ, ये टी ट्वेंटी मैच की तरह है, कब पासा कहाँ चला जाए आप कुछ नहीं कह सकते।
हालाँकि अब नहीं आपके साथ वो, आप करे तो ठीक, दूसरा करे तो धोखा।
दूसरे को भी नहीं मना कर रहे, करिए ना, लेकिन आपने, आप बिल्कुल बाला साहब का जो आप एक आइडियोलॉजी पे, बीजेपी ने कब ये बात, ऐसे बात रखी, उनके तो स्टेटमेंट आप इसी हिंदुत्व को ही समझौता कर रहे हैं, तो आप किस बात की आइडियोलॉजी पे चल रहे हैं?
लेकिन अभी आपने कहा ना कि धोखा किया। हम्म हम्म
कहीं ना कहीं तो अपने आप को स्टैंड कीजिए, कहीं ना कहीं तो एक मत रहिए।
हम्म हम्म
हम तो हार भी जाए लेकिन अपनी जुबान पे तो वो रहते हैं कि हाँ ठीक है, देशवाद राष्ट्रवाद सबसे पहले हमारे लिए।
प्रतिक्रियाओं का जो दौर है वो लगातार जारी है। नवाब मलिक कह रहे हैं कि बीजेपी का खेल खत्म। अब ऐसे में देखना होगा खेल आखिर किसका खत्म होता है। फ्लोर टेस्ट पर अब अगली जो है अग्नि परीक्षा, तो आप इस फैसले को किस तरह से देखती हैं कानूनी तौर पर और फिलहाल की स्थिति को भी?
आज भी स्पीकर के पास फिफ्टी फिफ्टी पावर है। आप देखें governor नियुक्त करेंगे, लेकिन निर्णय तो स्पीकर साहब का ही होगा ना।
हम्म जी। हम्म
निर्णय तो आज भी वो उनको ही लेना है। वो ओथ लेंगे, फ्लोर टेस्ट कराएँगे, ये सारा कुछ आज भी उनके पास ही है निर्णय।
हम्म
इसलिए मैं इसको इस परिप्रेक्ष्य में आप देखिए कि आज governor और स्पीकर के पास 50-50 पावर डिस्ट्रीब्यूट हुआ है।
जी।
governor साहब स्पीकर नियुक्त करेंगे और उसके बाद स्पीकर साहब जो है वो ओथ दिलाएँगे और फ्लोर टेस्ट कराएँगे। एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी की बात, उनको फ्लोर टेस्ट कराना है।
जी। हम्म
और फ्लोर टेस्ट आपने भी देखा होगा, बहुत बार हम लोगों ने भी देखा, उस समय कोई बड़ा नेता नहीं होता वहाँ पे।
हम्म
जब फ्लोर टेस्ट हो रहा होता, कब क्या कैसे हो जाएगा, नेहा जी की बात से सहमत हूँ कि ट्वेंटी ट्वेंटी हो का खेल है क्रिकेट का, सेम सेम मैं इनसे एग्री कर रही हूँ यहाँ पे।
हम्म हम्म।
ये आज हम जिस दौर में पहुँच गए हैं, जहाँ हम हमारे नेता ये कहते हैं कि ये ट्वेंटी ट्वेंटी का खेल है, क्या ये ये सोचने की बात नहीं है?
हम्म।
या जब शिवसेना और बीजेपी ने एक साथ एकजुट होकर चुनाव लड़ा और उनका सीएम चेहरा कौन था?
बिल्कुल सोचने हम्म। जी।
फडणवीस था। उस समय कोई डिस्ट्रीब्यूट कोई डिस्प्यूट था?
बिल्कुल।
नहीं था।
हम्म।
उन लोगों ने एक चेहरा बना के, अगर शिवसेना को आपत्ति थी फडणवीस पे, अपना सीएम चेहरा क्यों नहीं दिया उसने?
हम्म।
आज आम जनता ने तो यही सोचा कि ये दोनों हिंदूवादी राष्ट्र है और इनकी विचारधारा एक है।
बिल्कुल, और कहीं ना कहीं इसमें जनता ही ठगा महसूस कर रही है अपने आप में सीधे तौर पर।
और जब वोट ले लिया उसके बाद गेम चेंज, आप जिसके साथ चाहें उसके साथ मिल जाएँ, जिसके साथ चाहें, विभिन्न दो बिल्कुल विरोधी विचारधारा एक साथ आ रही है।
हम्म। हम्म। और ये सिर्फ़ एक दल पे लागू नहीं होता अस्मिता जी, और ये सब एक दल पर नहीं, ये सब तमाम दलों पर भी होता है, क्योंकि अब बीजेपी भी उस राह पर चल रही थी, हालाँकि अब कहीं ना कहीं जो रिस्क लिया गया था उसमें कहीं ना कहीं मुश्किल में दिख रही है अब।
हाँ, मैं नहीं, मैं ये कहना, मैं किसी एक पार्टी को इंगित नहीं कर रही हूँ, मैं सारी पार्टीज की बात कर रही हूँ।
हम्म जी जी।
उनके अपने वैल्यूज कहाँ हैं?
हम्म।
जब वो जनता के सामने आते हैं, उनकी उनकी बातें जो मैनिफेस्टो में होती है, जो उनका सीएम चेहरा, एक तो ए, एक तरीके,
शालिनी जी, ये बात आप लोगों पर भी लागू होती है, वो वैल्यू कहाँ है? अस्मिता जी भी ये सवाल कर रही हैं।
मैं तो आपको पहले ही बोल चुकी हूँ, हमारा सीएम चेहरा हमने पहले आज तक जो ये Congress और बाकी पार्टीज़ इतना हारी है, वो क्यों हारी?
इस मतभेद का, इस मतभेद का कोई अंदाजा था आप लोगों की तरफ़ से?
नहीं नहीं, आप देखिए ना, उनके पास, Congress के पास कोई पीएम वाला चेहरा नहीं था जब लोकसभा के चुनाव हुए।
जी।
तो यहाँ भी विधानसभा में भी यही लागू होता है ना, हमारे पास चेहरा था तब किसी ने पॉइंट आउट नहीं किया, बाकी किसी के पास कोई चेहरा ही नहीं था।
हम्म। चेहरा तो, तो बहुमत क्यों नहीं लेकर आ पाए?
तो इसीलिए क्योंकि तब ये बात तय हुई कि इतनी टिकट्स आप हमें दीजिए, अगर
लेकिन न्याय
हम्म।
हम शिवसेना को उतनी टिकट्स नहीं देते, मुझे लगता है हम पूरी खुद लड़ते तो हमें पूरा विश्वास है कि हम ही जीतते।
तो विश्वास करके गलती कर दी? विश्वास करके गलती कर दी?
नहीं, विश्वासघात तो यहाँ पे जन,
विश्वास करके बहुत बड़ी गलती करी है।
देखिए दो दो तीन चीज़ें यहाँ पे बोली जा रही हैं बार
जनता के साथ हुआ ना।
ये ये जनता को ठगा है
बार।
इन्होंने अंडर कर्टन क्या बातें कर ली?
उन्होंने, हमें नहीं ठगा।
हम्म।
हम अगर आजकल पीछे भी हो जाते तो मेरे को पूरा विश्वास है कि जनता को ठगा, जनता वापस इनको आईना दिखा देगी। ये सरकार ये तो बन ही नहीं सकती वैसे तो, अगर गलती से बन गई तो ये चलने नहीं वाली।
नितिन जी,
एनसीपी
देखिए देखिए दो तीन
नितिन जी,
और
या देखिए
जी।
शिवसेना और Congress, ये खिचड़ी नहीं पकेगी।
दो यहाँ पे दो तीन चीज़ें बार बार बोली जा रही हैं इस इस पूरी डिबेट के अंदर कि एक तो शिवसेना जो है कुर्सी के मोह में और पुत्र मोह में सारे काम कर रही है।
जी।
मैं एक बात बहुत क्लियर करना चाहता हूँ कि अगर कोई भी राजनीतिक दल या कोई भी नेता अगर कुर्सी के लिए नहीं लड़ रहा है तो उसको राजनीति नहीं करनी चाहिए। ये मैडम को भी समझ लेना चाहिए, ये भी बीजेपी में इसलिए होंगी कि इनको कोई सी कुर्सी चाहिए, ये समाज सेवा के लिए यहाँ पे नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म।
एक तो एक तो ये बात क्लियर है। दूसरी बात जब आती है जब भी ये देखिए
यही तो गलत आप लोगों ने बना रखा है, आप लोगों ने ठप्पा लगा दिया क्योंकि Congress की राजनीति यही थी, Congress की राजनीति यही थी कि अगर कुर्सी के लालच में ही आना है।
देखिए Congress
मोदी जी को बिल्कुल नहीं पता था कि मैं प्रधानमंत्री बनूँगा। ये होता है कि मोह नहीं होना किसी कुर्सी का, और वो प्रधानमंत्री बन गए।
हम्म। लेकिन लेकिन शालिनी जी, आप पार्टी में हैं, पार्टी के लिए अगर काम करती हैं तो कोई तो हित आपका होगा ना।
तो सिंपल सी यही बात होती है कि आप काम कीजिए, आप काम कीजिए, आपको पार्टी देख रही है, पार्टी को जो सही लगेगा पार्टी वो कुर्सी देगी या वो पद नहीं भी देगी तो आपकी एक आइडियोलॉजी, एक अंदर आपकी अंतरात्मा तो है कि आप किसके साथ हैं, किसके साथ हैं।
हम्म।
आप ऐसे देशद्रोहियों के साथ जो जेएनयू में नारे लगवाएं, जो भारत के खिलाफ बातें करें, जो अफजल गुरु की फांसी रोक दे, ऐसी पार्टी का साथ देंगे या ऐसी पार्टी का जो
हम्म। चलिए ठीक है ठीक है,
देखिए
राष्ट्रवादी हो?
लेकिन आप इतनी
बीजे बीजेपी के साथ बीजेपी के साथ एक बड़ी प्रॉब्लम ये हो गई है कि जैसे उनके बड़े नेता, शीर्ष नेता जो बोलने में विश्वास रखते हैं और सुनने में नहीं, ऐसे ही उनके प्रवक्ता भी और छोटे नेता भी ऐसे ही हो गए हैं।
हम्म ऐसा ही हो गया है कि शालिनी जी?
इन इनको इनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि मैं एक एक तो मैं अपनी स्टैंड क्लियर कर देता हूँ कि मैं Congress से नहीं हूँ तो आप मेरे को मत बोलिए कि मेरे को क्या करना है राइट एंड दूसरा दूसरा मैं आपको बताता हूँ दूसरा मैं बताता हूँ कि कुर्सी की देखिए मैं बहुत क्लियर है ये कि कुर्सी के लिए ही राजनीति की जाती है।
मैं आपको सिर्फ़ ये बता रही हूँ, आपने जो परसेप्शन रखी है उसको क्लियर कर रही हूँ।
चलिए ठीक है नितिन जी, अभी आपने बीजेपी के लिए तो बताया, लेकिन ये जो तीनों दल लड़ रहे थे, जिस स्थिति से वो गुजरे हैं, क्योंकि बहुमत कहीं ना कहीं पहले से उनके पास दिख रहा था, लेकिन जो स्थिति से वो लड़े, इसके पीछे आप क्या वजह मानते हैं?
ये गुजरात से शुरू हुआ है और अभी तक चल रहा है। ये नई बात नहीं है कोई।
उनके अंदर भी कहीं ना कहीं कमी।
कमी सबके अंदर ही है, वही मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि ये सारे दल जितने भी हैं, ये सिर्फ़ कुर्सी के लिए लड़ रहे हैं। इनमें कोई जब बात हो रही है कि हिंदुत्व की आइडियोलॉजी शिवसेना की कहाँ गई तो बीजेपी के ऊपर भी ये क्वेश्चन उठता है कि जब उन्होंने पीडीपी के साथ जब समझौता कर लिया था तो उनकी आइडियोलॉजी कहाँ चली गई थी? मेरे को तो समझ में नहीं आया कहाँ गई थी। या बाकी स्टेट्स में जब उन्होंने सारे अपने धन बल के ऊपर और अपनी राजनीतिक कौशल के ऊपर उन्होंने सारे गोवा के अंदर तोड़ ली सरकार, सारे सारे सदस्य उनके पास आ गए, बाकी अभी आप कल की बात ले लीजिए, जब आइडियोलॉजी की बात आती है, अभी प्रधानमंत्री जी बार बार भ्रष्टाचार के ऊपर बोलते हैं। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ उनसे ही और डायरेक्टली, और अगर आप बता सकते हैं उनके बिहाफ पे तो वो बताएँ कि कल छत्तीसगढ़ के अंदर जब वो स्टेज के ऊपर थे तो उन्होंने भ्रष्टाचार के ऊपर फिर से स्टेटमेंट दी कि हम भ्रष्टाचार के खिलाफ हैं और ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। और वहाँ पे वो इंट्रोडक्शन किसका दे रहे थे? जो कि भ्रष्टाचार के अंदर दो साल के अंदर जेल जाके गया है, वो उस सदस्य को वहाँ पे इंट्रोड्यूस कर रहे थे। तो ये ये कौन सी आइडियोलॉजी है मेरे को बताइए आप।
आप वो तो कोई भी खड़ा होके किसी का भी नाम लगा
नहीं, आप बताइए मेरे को।
चलिए इसको Maharashtra
वो दो
दे कि ये
तक ही लेकर
साल के लिए जेल होके आए हैं,
बेईमान है, ये खराब है,
चलते हैं।
वो दो साल के लिए
जब तक
नितिन जी
जेल होके आए हैं,
साबित नहीं होता तब
देखिए,
वो जेल होके
तक नहीं कहा।
इतना आगे जाएँगे तो
आए हैं, उनके ऊपर मुकदमे चल रहे
उनके
Maharashtra से भटक
हैं,
ऊपर मुकदमे चल रहे हैं।
जाएँगे,
उनके ऊपर मुकदमे
देखिए राजनीति
Maharashtra से भटक जाएँगे।
चल रहे हैं।
में कुछ कूटनीति भी तो होती है, कूटनीति भी अपनाई जाती है, तो कूटनीति का भी एक दायरा होना चाहिए।
तो मैं वही मैं वही बोल रहा हूं कि आपको, देखिए मैं आपको वही बोल रहा हूं कि
बिल्कुल ही ऐसे नहीं हो जाना चाहिए कि पूरा देश बेच दो किसी के भी हाथ में, या दाऊद इब्राहिम की कंपनी उससे डी कंपनी से मिल जाओ और फिर भी आपको जनता जो जिसको डी कंपनी ने पूरे Maharashtra की ऐसी तैसी करी और आज Maharashtra की government उस पार्टी को चुने जो डी कंपनी के साथ है, तो यहाँ तो मैं कहूँगी ये बहुत ही गलत है।
मैं मैं आपको मैं आपको वही मैं आपको वही बोल मैं आप मैं मैं आपको वही बोल रहा हूं कि अगर देखिए देखिए ये बात कहीं आप कहीं से कहीं घुमा के ले जा रहे हैं। अगर डी कंपनी की बात है तो ये मेरे को बता दीजिए कि जो इलेक्ट्रल बॉन्ड्स इशू हुए हैं और फॉरेन से फंडिंग आई है बीजेपी के पास छह हजार करोड़ की, वो किससे आई है?
डी कंपनी के साथ साफ प्रफुल्ल पटेल के ताल्लुकात प्रूफ हो गए हैं।
वो किससे आई है मेरे को आप बताइए, मेरे को आप बता दीजिए। नहीं, आप मेरे को बता दीजिए, आप आप मेरे को
अब इसमें आप ये मत कहिए कि ये गलत है, बाकी जनता जानती है, हम तो जनादेश पे
चलिए
आप मेरे को बता दीजिए कि वो 6000 करोड़ की फंडिंग डी कंपनी से आई है या दाऊद इब्राहिम से आई है, किससे आई है?
ही चलते हैं।
वो प्रधानमंत्री जी बोल दें पटल पे आके कि यहाँ से आई है फंडिंग, क्यों नहीं बता रहे हैं वो लोग?
नहीं
या आप ये बात भी कीजिए कि यहाँ पे कुर्सी के लिए कोई लड़ाई नहीं कर रहा है। प्रधानमंत्री से
अरोड़ा
कुर्सी देखिए,
लेके अगर कोई राजनीतिक
साहब अरोड़ा साहब
कुर्सी एक बात है, लेकिन
अगर कोई राजनीतिक नेता,
अरोड़ा जी वो डी कंपनी का पैसा नहीं है।
इसका मतलब ये नहीं कि जो अच्छा समाज सेवी
मैं ये नहीं कह रहा हूँ किसका है,
वो
है,
मैं ये नहीं
डी कंपनी का पैसा
जो पॉलिटिशियन
बोल रहा हूँ किसका है,
नहीं है।
होता है असल में उसका
मैं बोल रहा हूँ कि वो, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, ये
वो
मायना समाज सेवी होता है।
मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि उसका पैसा है, मैं कह रहा हूँ कि वो किसका है वो बता देना, वो बता दें।
लेकिन आप लोगों ने, Congress ने उसके मायने बदल दिए थे। Congress ने समाज सेवी को
देखिए बात
वो हो सकता है
और पॉलिटिक्स को, पॉलिटिशियन को अलग कर
बात यहाँ पे, बात यहाँ पे ये हो
हो
दिया था।
रही है, बात बात नहीं, बात यहाँ पे मैं आपको एक, मैं बिल्कुल कह रहा हूँ कि नहीं होगा, मैं कह रहा हूँ नहीं होगा, लेकिन प्रधानमंत्री जी बताएँ ना किसका है।
सकता है नियाजी को न पता हो मैं बता रहा हूँ वो डी कंपनी का पैसा नहीं है। डी कंपनी की डी कंपनी की जो ज़मीन जिसने खरीदी है डी कंपनी की ज़मीन किसने उसमें सरकार का रोल क्या होता है? वो तो वो तो ऑक्शन के लिए गई।
बिल्कुल इलेक्टोरल बॉन्ड्स में देखिए, इलेक्टोरल बॉन्ड्स में 6000 करोड़ किसके पास से आए? मैं नहीं कह रहा हूँ डी कंपनी के पास से आए हैं, वो
नहीं वो मैं बिल्कुल मैं इसका मैं
यही मैं कह
किसके पास से आए हैं वो बताएँ।
मैं इसका मैं इसका जवाब दे रहा हूँ।
रही हूँ, आइडियोलॉजी की बात ही मत करो किसी पार्टी से,
2004 में 2004 में आप जाइए और Congress का अकाउंट देखिए और बीजेपी का
सारे ऐसे ही।
मैं कह रहा हूँ बिल्कुल सही है सर, Congress ने भी यही किया है, मैं Congress का समर्थन नहीं, नहीं देखिए Congress का समर्थन नहीं कर रहा हूं मैं,
बीजे सुन लीजिए ना, बीजेपी का अकाउंट देखिए। अरे आप सुन लो ना पूरी बात। 2004 के अकाउंट में एक सौ सड़सठ करोड़ Congress के में और 122 करोड़ बीजेपी के केंद्रीय ऑफ़िस में अकाउंट में थे।
सही है।
अब 2014 में आप आ जाइए, 2014 में साढ़े सात सौ से ऊपर Congress के में और 400 के आसपास बीजेपी के।
देखिए
फिर फिर सुनो 2014 के बाद 2017 में आ जाइए तो बीजेपी के में ज़्यादा हो गए 800 करोड़ के। मैं वही कह रहा हूँ तो ये के,
मैं कहीं पे भी ये नहीं बोल रहा हूं कि Congress ने भ्रष्टाचार नहीं किया है, बात ये हो रही है कि आइडियोलॉजीज की, और अगर कुर्सी के लिए कोई लड़ाई नहीं कर रहा है कोई नेता, अगर राज, बिल्कुल सही है आपकी बात, बिल्कुल सही है, बट बट देखिए वो सही है, उन पर डिबेट हम कर लेंगे इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स पे जब होगी।
लो देखो जिसकी सरकार होती है जिसकी सरकार होती है तो लोग चंदा उसी को करते हैं। ये तो ये नेचुरल चीज़ है।
बात यहाँ पे आइडियोलॉजीज की हो रही है। जब मैडम ये बोल रही है कि यहाँ पे शिवसेना कुर्सी के पीछे भाग रही है, तो मेरा सिंपल सा एक आर्गुमेंट ये है कि अगर कोई भी नेता राज या राजनीतिक दल कुर्सी के पीछे नहीं भाग रहा है तो उसको राजनीति छोड़ देनी चाहिए, चाहे वो छोटा नेता है चाहे वो मोदी जी हैं, वो भी कुर्सी के पीछे भाग रहे हैं और ये भी कुर्सी के पीछे भाग रहे हैं। यहाँ पे कोई भी हमाम में सब नंगे हैं, कोई ऐसा नहीं है जो समाज सेवा करने के लिए आया है। ये बात ये बात बहुत क्लियर कर लेनी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल इस आप बिल्कुल आपकी बात से सहमत हैं। ये बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि सारी पार्टियों को देखेंगे जो सत्ता के शिखर तक पहुँचती हैं, सत्ता के शिखर तक पहुँचने पर तो सारी बड़े बड़े वायदे और बड़ी बड़ी बातें होती हैं, लेकिन सत्ता के शिखर पर पहुँचने के बाद वही सारी पार्टियों का हाल हो जाता है जो पहले होता आया है। मैं बिल्कुल आपकी बात से सहमत हूं इसमें, लेकिन इसके लिए भी जनता को सोचना पड़ेगा ना कि आखिर में हम जहां जिनको कुर्सी पे बिठाते हैं उनकी परिस्थिति चेंज क्यों होती है।
बिल्कुल बिल्कुल सोचना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए पूरा राजनीतिक परिप्रेक्ष्य चेंज हो चुका है, वो मेंटालिटी चेंज हो चुकी है जनता की भी है। मैं आपको छोटा सा एग्जांपल दे देता हूँ कि जनता की मेंटालिटी कहाँ पे बहुत डिस्ट्रॉय हो चुकी है। जब आप थोड़े दिन पहले तक, आप कुछ साल पीछे चले जाइए, एक वोट के ऊपर वाजपेयी जी की सरकार गिर जाती है, सही है। उस समय आ, कोई बात नहीं होती हॉर्स ट्रेडिंग की। आप ये देखिए कि जब संसद के अंदर जब नोट जब संसद के जब संसद के अंदर नोट
अब इसका जवाब अब इसका जवाब ले लीजिए। यदि वाजपेयी जी को पता होता कि जो वोट पड़ने जा रहा है, जो सांसद है जिसने मुख्यमंत्री की शपथ ले ली, वो सांसद के रूप में वोट देगा तो हो सकता है वो भी नहीं हारते, लेकिन अब एक वोट से हार गए तो ये संवैधानिक चीजें हैं, लेकिन उनको पूरा कॉन्फिडेंस था हम जीतेंगे।
हो सकता है, बट आप आप वो वो सही है, लेकिन आप एक बात, एक एग्जाम्पल एक एक एग्जाम्पल ये भी है कि जब संसद के अंदर नोट फहराए जाते हैं तो बहुत से नेताओं के करियर खत्म हो गए उस नोट फहराने के ऊपर, सही है।
नहीं बिल्कुल हाँ।
बट आज जब ये खुलेआम हॉर्स ट्रेडिंग करते हैं तो उसको एक बहुत ही ग्लोरीफाई नाम दे दिया जाता है, ऑपरेशन लोटस।
नहीं नहीं आप देखो जो पार्टियां जो पार्टियां सत,
ऑपरेशन लोटस एक राजनीतिक तौर पे ऐसा हो गया है कि जैसे हम बहुत बड़ा राजनीतिक काम और बहुत देशभक्ति का काम करने जा रहे हैं।
अरोड़ा साहब जो पार्टियां जो पार्टियां सत्ता में है उसे भूलना नहीं चाहिए कि उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय के साथ, बंगारू साहब के साथ क्या हुआ, कहाँ से पैसे लिए, कहाँ से पैसे पकड़े गए, ये सब बिल्कुल है।
सही है, मैं मैं, आप, मैं आपको वही बोल रहा हूँ कि ये जो राजनीति चेंज हुई है ना, ये जनता की मेंटालिटी पे भी चेंज हो गई है।
हाँ।
आप पूरा पूरा चेंज हुई है।
नहीं, चेंज नहीं हुई है, चेंज आप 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 जब से जब से
आप आप जनता से भी बात कीजिए, आप
चलिए
इतिहास उठा के आप देखिए, Congress का भी पूरा देख लीजिए और उसी पर चिन्हों पर बीजेपी चल।
बिल्कुल ऐसा ही है।
मनोज जी आपके पास आना चाहूंगी। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया, देवेंद्र फडणवीस के लिए तो कहीं ना कहीं झटका माना जा रहा है, लेकिन अब बहुमत आपके पास है, विश्वास है कि कल भी ये बहुमत कल तक भी आपके साथ रहेगा?
देखिए, एक चीज तो है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने हमारी जो याचिका थी वो याचिका इस संदर्भ में थी कि यथाशीघ्र Maharashtra में सरकार के गठन की प्रक्रिया को लेकर आगे बढ़ा जाए और फ्लोर टेस्ट के आधार पर बहुमत सिद्ध करने की बात थी।
जी हम्म। जी।
सुप्रीम कोर्ट ने उसके पक्ष में निर्णय दिया और सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि 24 घंटे के अंदर आप जो है फ्लोर टेस्ट कराइए।
हम्म।
ये कल से मैं एक चीज आपको स्पष्ट करना चाहता हूं आपके टीवी चैनल के माध्यम से।
जी जी।
मुझे बार-बार ये प्रश्न जो आ रहा है कि खरीद फरोख्त का डर है, मैं एक चीज पूछना चाहता हूं, लोकतंत्र में इससे बड़ा शर्मनाक क्या हो सकता है कि अगर कोई सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी ने विगत पांच वर्षों में इस तरीके का माहौल पैदा किया है कि जब भी कोई अगर चुनाव होता है तो चुनाव में लोटस कमल जो है, एक नया हम लोगों ने अंग्रेजी का शब्द सीखा है लोटस कम, लोटस कमल, सॉरी लोटस जो है ऑपरेशन लोटस, माफ कीजिएगा ऑपरेशन लोटस।
हम्म। हम्म। ऑपरेशन लोटस, जी। हम्म।
इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है कि खरीद बिक्री के लिए भाजपा की तरफ से यह अनुशंसित मंडल है, अनुशंसित मंडल है।
सिर्फ ये बीजेपी की तरफ से तो नहीं है मनोज जी, आपके विधायकों की तरफ से भी तो है। अगर उन पर आपको इतना भरोसा है तो उनको खुला छोड़ दीजिए। क्यों आप बीजेपी पर ये आरोप, ये आरोप तो आपके विधायकों पर भी लगने चाहिए जिनको आपको डर लग रहा है खरीद फरोख्त का।
देखिए, नहीं, मैं मैं उसका उस, मैं उसके उसका कारण बताता हूं।
बताइए।
देखिए, सबसे पहले आप परिप्रेक्ष्य में कर्नाटका के परिप्रेक्ष्य में जाइए।
जी।
कर्नाटका में क्या हुआ, कर्नाटका के बाद गोवा में क्या हुआ, गोवा के बाद मणिपुर में हुआ, असम में हुआ।
हम्म। जी।
ये लगातार जो भारतीय जनता पार्टी के तरफ से सतत प्रक्रिया चल रही है, यह प्रक्रिया लोकतंत्र के लिए घातक है।
हम्म। हम्म।
और हमने इसलिए माननीय सुप्रीम कोर्ट के, के समय के समक्ष याचिका दायर की थी कि अगर सरकार बनाने की चिंता भारतीय जनता पार्टी को है तो हम भी चाहते हैं कि Maharashtra में यथाशीघ्र सरकार की आ, सरकार बने।
जी। हम्म।
और इसी परिप्रेक्ष्य में हम लोगों ने याचिका दायर की थी।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है कल पांच बजे तक हम लोगों को फ्लोर टेस्ट पे, जैसा कि Congress के प्रवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी जी ने भी बोला था कि भाई आप लोकतंत्र में आपको बहुमत सिद्ध करना है और हम बहुमत सिद्ध करने के लिए तैयार हैं, हमारे पास संख्या बल है, ये हम कह रहे हैं।
हम्म।
अगर हमारे पास संख्या बल नहीं होगा तो हम हार जाएंगे, आपको जीत मुबारक होगी।
हम्म।
और अगर आपके पास पर्याप्त संख्या में संख्या बल है तो जीत आप, आप जीतेंगे हम हार जाएँगे, या हम जीतेंगे आप हार जाइएगा।
जी। चलिए। हम्म।
तो इसमें डर किस बात का है? हमें तो कोई डर नहीं है, हम तो स्पष्ट बोल रहे हैं कि फ्लोर टेस्ट होना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल सुनील जी, अपडेट लगातार यही सामने आ रहा है और आप देख भी रहे हैं किस तरह से बयानबाजी हो रही है, लेकिन जिस तरह से पूरा घटनाक्रम अभी फिलहाल Maharashtra के अंदर चल रहा है, गहमा गहमी इस फैसले के बाद तमाम दल जो है वो बैठकें कर रहे हैं, अपने विधायकों को साधने की कोशिश। बीजेपी ने भी रात नौ बजे विधायक दल की बैठक जो है वो बुला ली है। लेकिन एक तरफ जो है एनसीपी के बड़े नेता जिनकी तरफ से AjitPawar जिन्होंने पूरा गेम पलटा, वो अभी सामने नहीं आया है, लेकिन लेकिन उनको मनाने की कोशिशें लगातार जारी है। इसके पीछे क्या वजह मानी जा सकती है? क्योंकि बहुमत है उसके बाद भी उनको मनाने की कोशिश, बड़े-बड़े नेता उनके पास पहुंच रहे हैं एनसीपी के।
तो संवैधानिक रूप से जिस समय governor साहब ने डिसीजन लिया उस समय वो एनसीपी के विधायक दल के नेता थे और उस जो जिम्मेदारी उस समय उन पर थी उसके हिसाब से उन्होंने निर्णय लिया और उन्होंने शिवसेना को समर्थन दिया।
सुनील जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
बहस केवल उसी बात को लेकर के है, चाहे एनसीपी, शिवसेना, Congress यही आरोप लगा रही हैं कि हम जिन विधायकों का पत्र उन्होंने सौंपा है वो विधायक आज इनके साथ हैं, उनके साथ नहीं है, इसलिए फ्लोर टेस्ट की मांग की है।
हम्म। हम्म। जी। जी, जी।
अब ये सारा स्थिति फ्लोर टेस्ट में कल क्लियर होगी कि जो एनसीपी के नेता AjitPawar ने जो लिस्ट सौंपी थी वो AjitPawar के साथ थे या शरद पवार के साथ थे।
हम्म। हम्म।
तो इसमें कोई वैसी बात नहीं है ना बीजेपी फ्लोर टेस्ट से पीछे हट रही है और विपक्ष के भी यही मांग थी कि फ्लोर टेस्ट में क्लियर होना चाहिए। और जब जब जब
लेकिन मैं आपसे सुनील जी ये समझना चाह रही हूँ कि AjitPawar जब अकेले रह गए हैं, बहुमत भी तीनों दलों के पास है, क्या यहाँ पर दलीलें क्योंकि दी जा रही है एनसीपी की तरफ से कि परिवार टूट रहा है, उसको कहीं ना कहीं जोड़ने की कोशिश हो रही है, क्या सिर्फ परिवार को जोड़ने की कोशिश या कोई और हित इसमें दिख रहा है AjitPawar को मनाने के पीछे?
नहीं नहीं पिछला पिछले एक दशक की बात करें, पिछले दस साल की बात करें तो ये कई ऐसे मुद्दे हैं जहाँ शरद पवार और AjitPawar के बीच की जो खाई या जो मतलब विचारिक मनभेद हुए हैं उस मीडिया के सामने निकल के आए हैं।
जी। हम्म। जी।
और ये कई बार ऐसा भी रहा है कि जिन जिन मीटिंगों का नेतृत्व AjitPawar को करना था उन्होंने नहीं किया, और अभी विधानसभा के इलेक्शन में भी ऐसा देखने को मिला कि जो AjitPawar चाहते थे उनको टिकट न देकर के शरद पवार ने कुछ और लोगों को टिकट दी और उनको लगा कि जो उन, उन्होंने अपने एक दूसरे भाई के पुत्र के बेटे को टिकट दी, इनको AjitPawar को दिखाता कि नेतृत्व के रूप में परिवार के किसी और व्यक्ति को साथ अपनी पुत्री के साथ वो लाना चाह रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और ये उन्होंने आरोप प्रत्यारोप का दौर जो लगाया वो पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के बीच कई बार बात रखी भी, ऐसा नहीं, लेकिन मनोबल के साथ, प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ वो बातें ख़त्म हो गई।
हम्म।
लेकिन जो बातें दिल में लकीरें हो जाती हैं और जो लोगों को राजनीतिक रूप से मंशा दिखती है कि अगले पाँच साल बाद मेरी परिस्थिति क्या होगी।
जी। हम्म।
उत्तर प्रदेश में भी आपको देखने को मिला कि समाजवादी पार्टी में क्या हुआ।
आ, आप वहाँ बिहार में ले लीजिए कि लालू जी के घर में क्या चल रहा है, तो ये सब परिवार में चलता है कि जब बच्चे बड़े हो जाते हैं और बड़े होने के बाद जब उनको दिखता है कि जो हमने घर में देखा शक्तियों का किस तरीके से सदुपयोग और दुरुपयोग होता है, वो खुद करना चाहते हैं, राजनीतिक सत्ता के शिखर तक पहुंचना चाहते हैं।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
और शरद पवार जी ने जिस तरीके से मुख्यमंत्री की कुर्सी हड़पी थी वो सारे देश जानता है। ऐसा नहीं है कि जो एनसीपी जब Congress का फाड़ हुआ तो Congress आर और Congress यू करके बनी थी और उसमें एनसीपी जो Congress के दोनों धड़ों ने सरकार बनाई थी, लेकिन बाद में जनता दल से हाथ मिला करके शरद यादव खुद मुख्यमंत्री बन बैठे।
जी जी। हम्म। हम्म।
तो ये और जिसके खिलाफ इन्होंने Congress पार्टी ने चुनाव लड़ा था उसी के बाद उन्होंने हाथ मिलाया। तो ये शरद जी की और ऐसी बात नहीं, कई परिस्थितियां आपने उनको देखी होगी कि कभी Congress के साथ हैं, कभी कभी आपने देखा 2014 में भी आप बात कर लीजिए, कल बीजेपी की सरकार को बना दिया वहां पे।
हम्म।
तो परिस्थितियां क्या होती हैं समय के हिसाब से होती है। और मैं मानता हूं कि जो आज अजय पवार जी ने डिसीजन लिया, मैं फिर दावे के साथ कह रहा हूं, कहीं ना कहीं उसमें शरद यादव जी का हाथ रहा होगा, लेकिन हाथ हाथ से जो कुछ चीजें निकल जाती हैं।
हम्म। और बिल्कुल, और कहीं ना कहीं संदेह की सुई लगातार शरद पवार पर बन भी रही थी और जिस तरह से उन्होंने पुणे में भी ये बयान दिए थे कि 50-50 के फॉर्मूले पर शिवसेना से सहमति नहीं बन पाई थी, उन्होंने ये जिक्र किया था और उसके बाद से कहीं ना कहीं ये संदेह की सुई उनकी तरफ चली गई थी और उनकी राजनीति का था समझना, और संजय राउत भी साफ कर चुके थे कि उनको समझने के लिए सौ जन्म लेने होंगे, तो उनकी था राजनीति की जो था है उसको समझना भी मुश्किल कहीं ना कहीं। और यही वजह है कि संदेह की सुई जो शरद पवार पर अभी भी जारी है, क्योंकि अभी तक AjitPawar को मनाने की ही कोशिश हो रही है, उनको हटाने की बजाय। मैं आऊंगी सुनील जी आपके पास और समझना चाहूंगी कि जिस तरह से फिलहाल अभी स्थिति बनी हुई है, AjitPawar की हम बात कर रहे थे, लेकिन अभी फिलहाल पूरा जो मामला है वो Protem स्पीकर के इर्द गिर्द घूम रहा है। सभी की निगाहें Protem स्पीकर पर कि आखिर किसका होगा। अभी आपने सुना कि किस तरह से बाला साहेब थोराट जो कि Congress के नेता हैं, उनका नाम भी रेस में चल रहा है।
नहीं, किसकी रेस में चल रहा है कुछ समझ में नहीं आ रहा। जब Protem स्पीकर governor को चुनना है, उसमें कोई इलेक्शन होना नहीं है, तो क्या उस कौन से नाम की चर्चा आने लगेगी?
जी, हम्म। हम्म।
दूसरा बात, सुप्रीम कोर्ट ने कोई राज्यपाल को एक गाइडलाइन नहीं भेजी है कि इस नियम के तहत या सबसे सीनियर को, जैसे Congress ने मांग की थी कि सबसे सीनियर को Protem स्पीकर बनाना है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने उस आदेश में कहा नहीं कि सबसे सीनियर को, वो governor का governor का अधिकार है कि वो किसको बनाएंगे।
जी जी। हम्म। हम्म।
हाँ, राजनीतिक दल अपनी तरफ से प्रस्ताव दे सकते हैं कि साहब इनको बनाइए, वो Congress, लेकिन आज जो हस्तांतर कराए गए हैं शिवसेना के, Congress ने उन हस्तांतरों का मतलब क्या है, ये कुछ समझ से परे है।
हम्म। जी। हम्म।
और जो तैयारियां चल रही हैं, कल हयात होटल में आप थे, आज दूसरे फिर होटल में पहुंच गए, परसों किसी और होटल में थे, बार बार होटल चेंज करने की रणनीति को समझ नहीं आ रही है।
ये तो मनोज जी से ही समझ लेते हैं, इनसे समझ लेते हैं कि आखिर बार बार होटल बदलने की जरूरत क्यों आन पड़ी है, क्योंकि बहुमत तो आपके पास है, विश्वास नहीं क्या अभी भी कि कल तक
बात नहीं, मैं
देखिए, मैं एक चीज जो चर्चा चल रही थी उसमें Protem स्पीकर को लेकर बार बार ये चर्चा चल रही है।
तस्वीर बदल जाए? हम्म। जी।
जो मुझे संवैधानिक जानकारी है, जितनी जानकारी है उस जानकारी के मुताबिक एक बात मैं क्लियर करना चाहता हूं Protem स्पीकर का चुनाव कोई भी मुद्दा नहीं है। Protem स्पीकर राज्यपाल किसी भी व्यक्ति को मनोनीत कर सकता है, नंबर वन।
जी।
राज्यपाल चाहे तो किसी भी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जज को उसका मनोनीत कर सकता है।
हम्म।
दूसरी बात है, कोई जरूरी नहीं है कि जीता हुआ विधायक ही Protem स्पीकर हो सकता है।
हम्म।
कोई भी व्यक्ति Protem स्पीकर नियुक्त किया जा सकता है और वो राज्यपाल के अधिकार के ऊपर निर्भर करता है, पहली बात। दूसरी बात, जो Protem स्पीकर होता है वो Protem स्पीकर का रोल जो होता है वो सिर्फ जीते हुए विधायकों के शपथ तक है।
हम्म।
जीते हुए विधायकों का शपथ खत्म हो जाएगा और जब लोकसभा के सॉरी विधानसभा के अध्यक्ष के मनोनयन की प्रक्रिया शुरू होगी तो विधानसभा के अध्यक्ष के मनोनयन के बाद Protem स्पीकर अपने आप खत्म हो जाता है।
तिवारी जी, सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा है कि Protem स्पीकर ही, Protem स्पीकर ही फ्लोर टेस्ट कराएँगे।
मैं एक चीज, एक मिनट, एक मिनट, एक, बड़े भाई, बड़े भाई मैं नहीं, बड़े भाई मैं आपको एक चीज बताता हूं, जो प्रक्रिया है मैं उसकी बात कर रहा हूं। प्रक्रिया यह है कि जो विधानसभा का स्पीकर मनोनीत होगा वो वोटिंग के आधार पर होता है और हर पार्टियों के अपने अपने उम्मीदवार होते हैं, जिसकी संख्या ज्यादा होगी उसका स्पीकर होगा।
हम्म। हम्म।
इस पे तो कोई चर्चा होनी नहीं
चलिए सर, ये तो
एक
चाहिए।
देखा जाएगा कि Protem स्पीकर
देखिए स्पीकर तक
मुझे जो लग रहा है,
कौन होगा।
तो जाए तब तो ना, स्पीकर तक जा कहां रहा है मामला?
देवेंद्र प्रमुख जी भी जुड़ गए हैं बीजेपी से
वो तो सीक्रेट
स्पीकर में ये नहीं होगा कि कोई
हैं।
सीक्रेट वोटिंग में होता है।
बाहर से भी कोई आ
बिल्कुल
वो सीक
जाएगा, Protem स्पीकर में ये नहीं होगा।
परविंदर जी, बिल्कुल परविंदर जी,
ये
सबसे देखिए
AjitPawar पर अभी सभी की सुई अटकी हुई है और एनसीपी के जो नेता हैं उनको मनाने की कोशिश कर रहे हैं। अभी तक डिप्टी सीएम का कार्यभार उन्होंने नहीं संभाला है, तो दूसरी तरफ उन्हें मनाने की
बाहर से नहीं होगा, हमको आपको किसी को बाहर से नहीं होगा, अंदर से ही किसी
नहीं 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 नहीं, नहीं ये
कोशिश हो रही है और जो तीनों
जो
कंफ्यूजन है, आप पढ़िए, देखिए
दल हैं वो ये कह रहे हैं
नहीं नहीं
इसको।
कि AjitPawar को साथ लेकर
जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं उसमें से कोई एक हो जाएगा,
हाँ,
कंफ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश यहां पर हुई है बीजेपी की तरफ से।
इलेक्टेड मेंबर्स में चुने हुए से कोई सदन से बाहर का कोई व्यक्ति नहीं होगा।
क्या वाकई ये कंफ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश हुई है?
स्पीकर, Protem स्पीकर नहीं, स्पीकर
और अगर ये कोशिश हुई है तो फिर मनाने की कोशिश
Protem स्पीकर भी अंदर से ही होगा, सदन के भीतर से ही होगा।
सदन के भीतर से किस कोई भी हो सकता है।
क्यों हो रही है? AjitPawar को हटा क्यों नहीं दिया जाता है पार्टी से?
तो हाँ ये कोई भी हो सकता है।
देखिए, अभी ये जो सारी प्रक्रिया हुई है, जो इन्होंने कोर्ट में केस डाला है और उसके अंदर इनकी सारी बातें मान ली गई हैं, लेकिन शंका के दायरे में सभी लोग हैं, क्योंकि जो AjitPawar है और शरद पवार है वो भी जानते हैं कि जो अगर वो शंका के दायरे में ना होते तो वो अपने जितने विधायक हैं उनसे शपथ ना दिलाते और इमोशनली उनको उस तरह से पक्का ना करते कि भी हाँ हम पार्टी के साथ हैं और पार्टी का हम पार्टी के साथ ही रहेंगे।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
इस और उनको ये भी है कि जो AjitPawar अगर उनकी फेवर में स्टेटमेंट दे देते हैं तो बीजेपी के लिए कुछ बचता ही नहीं है। जो उन्होंने एज ए विधायक दल के नेता उन्होंने लेटर दिया था वो सारी चीज़ें खत्म हो जाती हैं, लेकिन जब ये सारी चीज़ें प्रक्रिया खत्म हो जाएगी तो AjitPawar का जो रोल है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। आज की स्थिति में वो किसी भी तरह का कोई भी पार्टी रिस्क नहीं लेना चाहती, क्योंकि सरकार जो है बीजेपी भी शंका में है और दूसरी पार्टियां भी शंका के अंदर है इसके अंदर कि कोई भी पूरी तरह से आश्वस्त नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन क्या सब ऑन द कैमरा यही रहे हैं कि हम सरकार बनाएंगे, और वो तो फ्लो आ, सारी चीज़ें उन्होंने समर्थन पत्र भी दे दिए, सभी एफिडेविट्स भी दे दिए, सभी जितने विधायक थे शिवसेना, एनसीपी और तीनों पार्टियों ने।
जी।
कहाँ दे दिया एफिडेविट?
नहीं एफिडेविट साइन कराए उन्होंने।
नहीं नहीं देखिए सबसे
कराए सुप्रीम कोर्ट में दिया नहीं।
नहीं सुप्रीम कोर्ट में नहीं देना।
लास्ट टाइम में लास्ट टाइम में उन्होंने वापस कर
देखिए उन्होंने साइन
मना कर दिया था।
आप ना आप।
इस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया और कल शाम पांच बजे से पहले फ्लोर टेस्ट होगा, लेकिन उससे पहले ही गहमा गहमी काफी तेज।